Haryana में किसका रहेगा पलड़ा भारी? 2024 की बिसात में कौन मारेगा haryana में बाजी? लोकसभा चुनाव के चौंकाने वाले सर्वे से गर्म हुआ सियासी पारा। bjp और congress आप गठबंधन को कितनी मिलेगी सीटें? सर्वे में हुआ खुलासा। नमस्कार, मेरा नाम है राज के वर्मा और आप देख रहे हैं ReporterJi. लोकसभा चुनाव को लेकर सियासी हलचल लगातार तेज होती जा रही है। जैसे जैसे चुनाव नजदीक आते जा रहे हैं, राजनीतिक पार्टियां अपने सियासी समीकरण बनाने में जुटी हैं। बात अगर haryana की करें तो 10 लोकसभा सीट वाले इस राज्य में दसों सीटों पर भारतीय जनता पार्टी का कब्जा है। लेकिन इस बार bjp के लोकसभा चुनाव के विजयी रथ को रोकने के लिए aamaadmiparty और congress haryana में एक हो गई है। इसके बावजूद आप और congress के इंडिया गठबंधन को ज्यादा फायदा मिलता नहीं दिख रहा है। एक सर्वे में यह खुलासा हुआ है, haryana में लोकसभा की 10 सीटें हैं। जी न्यूज मैट्रिक्स के ओपिनियन पोल के अनुसार इस बार लोकसभा चुनाव में bjp को एक सीट का नुकसान हो सकता है, लेकिन 9 सीटों पर bjp haryana में जीत दर्ज कर सकती है। वहीं आप और congress के इंडिया गठबंधन को सिर्फ एक सीट पर संतोष करना पड़ सकता है। haryana में लोकसभा चुनाव के इंडिया गठबंधन के तहत aamaadmiparty और congress एक हुए हैं। इस गठबंधन के तहत haryana की 10 सीटों में से 9 सीटों पर congress के प्रत्याशी मैदान में उतरेंगे, तो वहीं एक सीट पर aamaadmiparty की तरफ से उम्मीदवार को उतारा जाएगा। इसके साथ ही aamaadmiparty की तरफ से उम्मीदवार की घोषणा भी कर दी गई है। आपने haryana के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सुशील गुप्ता को कुरुक्षेत्र से चुनावी मैदान में उतारा है, लेकिन सर्वे में इस गठबंधन को कोई फायदा होता नहीं दिख रहा है। दोनों पार्टियां मिलकर भी प्रदेश में सिर्फ एक ही सीट जीतती दिखाई दे रही है। वहीं दूसरी तरफ बात करें प्रदेश में सत्ताधारी bjp और jjp गठबंधन की, तो दोनों ही पार्टियां अलग-अलग चुनावी तैयारियों में जुटी है। इसके बावजूद दोनों पार्टियों के नेताओं की तरफ से कहा जा रहा है कि वो मिलकर चुनाव लड़ने वाले हैं। हालांकि अभी इन दोनों पार्टियों के बीच लोकसभा सीटों को लेकर कोई समझौता नहीं हुआ है। आपको क्या लगता है, congress और आप गठबंधन bjp को haryana की इन 10 सीटों पर कितनी चुनौती दे सकती है? हमें कमेंट्स कर जरूर बताएं।